कि सब्सक्राइब तो मैं चैनल एंड प्रेस्टी बेल आइकॉन हलो फ्रेंट्स हाओ आप लोग कैसे सब टिक टक सब्रिया आपका दोस्तों फिर प्रदेंट हो गया फ्रेंट्स आज हम लोग एक पतंग बनाने जा यह खतीमा हो गया तो उससे जो है एक पौने की पतंग निकलती है एक सीट से और एक छोटी वाली पतंग निकलती है यह देखिए यह इसका भी फर्मा हमने बना के रखा हुआ है तो कभी-कभी तो हम लोग चोटी पतंग भी बना लेते हैं मज़ा आता है उडा करके तो पर फ खतम हो गया थोड़ा बहुत वह प्लास्टिक का सीट पड़ा हुआ है लेकिन प्लास्टिक के सीट से दो-तिन पतंग बना चुका मजा नहीं आ रहा है तो फ्रेंट्स मेरे मेरे हाथ लग गया यह आप देखिए बितर से आप देखिए नहीं कितना फटा-पुटा है लेकिन जाता है को नो इधर से तो विल्कुल भी नहीं बन पाएगा इधर से तो हालत और खराब है क्योंकि प्रेंट्स इसको कोई जोड़दार पतंग बना दे जोड़ लगा करके तो अगर मैं यहां से कर कटिंग करता हूं लेकिन यह इससा खराब है इसमें से यह तो इसी पेपर को चलिए फ्रेंट्स इसको में एक काम करते हैं मेरे पास जो है यह पतंगी कागच पड़े हुए ह हैं यह सब पतंगी कागच पड़े हुए हैं इसमें यहां पर थोड़ा से डिजाइन डाल देता हूं और डिजाइन डाल करके जो है इसको बनाता हूं इसका हम लोग जो है यहां से सारा निसान लगा लेते हैं और यह सारा निसान लगा करके जो है हम इसकी कटिंग करेंगे इधर तो सारा सब कुछ ठीक है यहां तो एड़ेस्ट हो जाएगा फ्रेंट्स लेकिन जो इसका सेंटर का एक पॉइंट है वह कमजोर है और यहां पर हम लोग कोई पतंगी कागत से डिजाइन डाल देते हैं फ्रेंट्स तो चलिए इसको कटिंग करके आप लोग को दिखाते निकला तो मैंने सोचा कि इतना सरका हिस्सरा तो भटाज दिया धूर यहां पर कपर कमजोर है तो इसको एक डिजाइन फेक देखते हैं थोड़ा सा मैं स्मूथ कागज लेकर के इतना ही बड़ा एक टुकड़ा काट करके यहां पर जोड के आपको दिखाता हूँ क्योंकि यहां पर हम लोग जो है एक निशान लगा रहे हैं यह निशान लगा दिया हमने और एक यहां पर निशान लगाएंगे इधर से एक सूथ का मार्जी छोड़ देंगे और यह देखिए हैं यहां पर निशान लगा देते हैं इस तरह से क्योंकि जब यहां पर एक डिजाइन डाल दिया तो यहां पर भी डिजाइन डालने में कोई हर्ज नहीं है कि यहां पर भी पेपर थोड़ा सा कमजोर है तो इसको हम काट करके आलग कर देंगे इतना बड़ा पट्टी काट करके आलग कर देंगे तो इसको कटिंग शुरू कर देते हैं प्रेंट्स तो यह वाली काट दी मैंने यह काट दी अब इस वाली इससे को काटते हैं फ्रेंट्स और इसको भी काट करके आलग करना पड़ेगा यह देखिए यह देखिए इसको काट करके हम लोग यह हो गया आलग तो फ्रेंट्स यहां पे जो है हम लोग क्या करेंगे कि ब्लैक कलर का ब्लैक कलर का यहां पे पट्टी लगा देंगे तो इसमें से ब्लैक कलर का पट्टी निकालते हैं देखता हूँ हाँ ब्लैक कलर के छोटे-छोटे टुकडे काफी पड़े हुए जोड करके बना देता हूं इनको फ्रेंट्स ये देखिए ये पट्टी मैंने काटली ब्लैक कलर की और इसमें तीन जोड लगाना पड़ा एक तो ये जोड लगा है और एक जोड जो है एक जोड यहां पर लगा हुआ है ये देख सकते हैं ये एक जोड यहां पर लगाया है और एक जोड यहां पर लगाया है ये तीन टुकडे से फ्रेंट्स ये एक आगस सयार हो गया है तो इसको इसमें हम जोडते हैं फेवी कॉल लगा दिया हमने और अगर लेई से बनाया जाए तो ज्यादा सफाई से बनती है लेकिन अब लेई कहां से मैं इखटा करूँ एक पतंग बनाने के लिए तो यह देखिए अब मैं इसको इसके उपर रख करके जोड़ दूँगा और थोड़ा से बड़ा है इसको बाद में कट कि यह देखिए इधर से जोड़ दिया हमने अब जो है इस वाले हिस्से को भी हम यहां पर जोड़ देंगे और यह अपने पॉजिशन पर चला जाएगा और जो इधर एक्स्ट्रा हो रहा है इसको कटिंग कर देंगे देखिए फ्रेंड्स यहां पर भी फेवी कॉल लगा दिया और अब इसको इस पर जोड़ देंगे और जुड़ जा सिमसिम जुड़ जा सिमसिम जुड़ जा सिमसिम जुड़ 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 जु पहले ठड़ा फिक्स करेंगे उसके बाद कमाल लगाएंगे तो इसको हम लोग लगा देते हैं यहां पर यह देखिए फ्रेंट्स अभी यह इसको ऐसे पकड़ के रहेंगी पकड़ के रखना पड़ेगा और बोलना पड़ेगा जुड़ जा सिमसिम तो यह जुड़ जाएगा फ्रेंट्स हम लोग अब इसका जो है इस तरह से एक मैंने छे इंच बाई एक इंच चोड़ा वो लिया है एक ब्लैक कलर का पेपर लिया है और इसको हम लोग चार इससे में काट देंगे एक दो तीन चा मैं काफी ओल्ड में थड़कर यूज करने लग रहा हूं और यह देखिए यहां पर में कॉर्णर पर लगा दूँगा तो अगें फेवी कॉल यूज करूंगा और यह चारो जो है मैं भी लगा कर क्या आप लोग को दिखाता हूं कि यह देखिए इस तरह से मैंने इसको लिया और एक कॉर्णर में लगा दिया और एक हिस्सा इसका थोड़ा सो उपर रहेगा यह देखिए इतना हिस्सा उपर रहेगा और दूसरा वाला यहां पर लगाऊंगा मैं इसके बगल में और कि यह देखिए दूसरा वाला यहां पर लगाऊंगा यहां पर मैंने स्केल से चेंच की गैप बनाई है इस कॉर्णर से यहां तक की चेंच की गैप बनाई है और यह देखिए यहां पर मैं इसको यहां पर लगा दूंगा और इतना हिस्सा छोड़के रखोंगा क्योंकि इस और फेवी कॉल लगा दिया यहां पर फेवी कॉल लगाया और इसको यहां पर एकदम corner to corner मिला करके इसको हम लोग जो है इसके उपर बैठा करके इस तरह से मांट कर देंगे और बाद में एक एक हम और भी अगर जरूरत पड़ेगी तो एक एक और भी लगा करके यहां पर भी फेवी कॉल लगा करके इस तरह से आप लोगों को लगा करके दिखाता हूं यह लगा दिया और इसको थोड़ी दिर पकड़के रखेंगे फिर यहां पर इदर दोनों बखल चड़ा करके इसको भी बंद करेंगे कि हो गया तो यहां पर भी थोड़ा सा हम फेवी कॉल लगाते हैं कमान इसका काफी चड़ा के बनाया है फ्रेंट्स और थोड़ा सा जानदार बना दिया है ताकि यह दूर लड़ सके यह यहां पर बाद में फेवी कॉल लगा करके अभी इसको भी बंद करूं मैं और अब चलिए फ्रेंट्स यह लग गया अब इसमें कन्यों ने बात के पूछ लगा कर किसका इसका पूछ और लगाएंगे फ्रेंट्स यह मैंने पूछ काट लिया है मैं थोड़ा सा बड़ा पूछ काटना चाहा रहा था लेकिन अब कागज है ही नहीं इतने चोटे चोटे से कागज हैं और थोड़ा सा बड़ा पूछ काटना चाहा रहा था तो बड़ा पूछ रहता तो ज्यादा अच्छा दिख कि थोड़ा सब बड़ा पूछ रहता तो फ्रेंड ज्यादा अच्छा दिखता लेकिन अब है नहीं क्या करें मुझबूरी भी एसी यह और सब कुछ बन दे हैं यहीं टुकड़े टुकड़े यह देखी आसा निकाल दिया और एक मुझा रहे अदेखियो और यह लगा दτο मैं और लगा करके आहे हैं आप लोग को दिखाता वू कि यह यह दिखिए हैं टो तो फ्रेंड्स यह लीजिए इसको किया मैंने इधर से बंद बंद करके जो है यहां पे तीली वगणा सारा लगा देता हूं मैं और फिर उधर से जाकर के जोड़ करके आपको दिखाता हूं पूरा कम्प्लीट करके अब दिखाऊंगा प्रेंड्स प्रेंड्स यह लीजिए यह फाइनली त्यार हो गया और इसमें मैंने सुराग भी कर लिया कन्ना बादने के लिए यह देखिए अब बंतो गया है पता नहीं उड़ेगा कैसा अब यह नहीं मालूम यह तो उड़ाने से पता चलेगा तो अभी हम लोग चलिए छट पे चलते हैं छट पे चलकर कि इसको उड़ा करके देखते हैं कि उड़ता कैसा है पर फ्रेंड्स आप यह बताईए कि आपको यह डिजाइ करके जो है जो इतना कागज इसका सड़ गया था तो इतने में मुंडी बना दी और यह फटे हुए थैला फटा हुआ कागज से भी फ्रेंड्स पतंग बन सकता है लेकिन उड़ेगा कैसे अभी यह पता लगेगा अच्छा उड़ना चाहिए इसको कि चलो भाई यह करनाभी बद गया आगे वाले में भी गीठ और मार देता हूँ और यह गीठ मार दिया और यह फंदा भी मार देता हूँ आप का यह मैं नाप्तोल नहीं करता है एसी अंधाजे से में बात देता हूं और ऐसे बादने के बाद जो है इसके फंदे को मैं दात से से काड़ देता हूं मेरे दात के धार है न चुहे से भी जादा तेज है यह देखिए फ्रेंड्स अब तैयार है तो चलिए इसको ड़ात कि अंग decor चयर अगहा चैनल के यह भडग हां पूरा यहां से लेकर के चाहता हूं और रीधर बैपेप लगाता हूं और तो मैं चारचा टेप लगा दिता हूं जो धागे का रोल है उसको हम खतम कर दिया और इससे पतंग मजबूत बन जाती है और क्योंकि ये कागज आपने देखा ही था बहुत गला हुआ कागज था तो इसलिए इसमें सारा टेप लगाया गया है तो फ्रेंट्स अब हम लोग उड़ाने और उड़ा करके देखतें कि उड़ने में कैसा है कि देखिए फ्रेंट्स हवा बिल्कुल बैठी हुई है लेकिन फिर भी उड़ गई पतंग हमारी कि अभी मैं इसके ज्यादा खीचूंगा नहीं क्योंकि अभी बिल्कुल ताजा बना है तो ज्यादा खीचने से फ्रेंट्स इसके कमान और ठडड़े जो है कमान जो है अपने जेगे से हट सकता है इसलिए ज्यादा नहीं खीचेंगे कि मैं कैमेरा मैंन को बताता हूं कि अब वह दिखा दे आप लोगों को इसके चक्कर चेक करूं मैं यह राइट चकर ठीक है लेफ चकर चेक कर लूँ मैं लेफ चकर भी ठीक है अब इसको भी खीच करके देखूंगा खीचने में ओके है बस दो-चार दिन में यह सेट हो जाएगा मैं कैमेरा मैन को बोलूँगा कि पेड की टहनी दिखाए उससे आपको पता लग जाएगा बिल्कुल जो यहां पेड़ है उकलप्टस का देखिए बिल्कुल एकदम पेड़ सांथ है बिल्कुल हवा नहीं चल लहीं है और लेकिन पतंग बहुत अच्छी है फ्रेंट्स मैं आपको बता दूँ फ्रेंट्स अब हम लोग इसको पूरा उतार ले रहे हैं कि आज हवा बिल्कुल भी नहीं है कि देखिया फ्रेंट्स मारा फतंग उतराए है फ्रेंट्स मेरा ये वाला वीडियो कैसा बनाए है वीड códको लैक कर देना वीडियो को सेयर करना और चैनल को सब्क्राइब करना बिल्कुल भी मत बूलन और जो ब개ल आइकन है ब्रुत कर्न से आइकोन को फ्रेस करने से यह पता लग जाता है आपको कि अभी अभी कोई वीडियो अपलोडिंग हुई है तो चलिए फ्रेंड्स बहुत जल्दी हम आपको अगले वीडियो के अंदर मिलते तब तक के लिए बाई